नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel science by Silodh में। तो चलिए बच्चों, हम सरस्वती माता और परमपिता परमात्मा का आशीर्वाद लेकर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है बच्चों कि बंदर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या कितनी है? तो यानी number of pair of chromosomes in cell of monkey, यानी बंदर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या कितनी है? तो वो कितनी होती है? 21। तो गुणसूत्र पूछे तो ट्वाइस कर देना बच्चों, हमारे पास कि गुणसूत्र के जोड़े पूछे गए हैं तो वो याद रखने हैं। क्लियर। चलिए, डीएनए का पूर्ण रूप है, तो डीएनए की फुल फॉर्म पूछी है बच्चों इन्होंने कि डीएनए का पूरा नाम क्या होता है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो आपके पास कौन सा है? चौथा, तो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। और आरएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? राइबोन्यूक्लिक एसिड, याद रखना। और एक एटीपी की भी पूछी जाती है। चलिए, डीएनए की द्विसूत्री द्विकुंडलिनी संरचना का पता लगाया था, यानी double strand structure of the DNA, इसे क्या बोलते हैं? Double structure strand of the DNA is discovered by, उसका पता किसने लगाया था? वाटसन और क्रिक ने लगाया था। क्वेश्चन भी आता है बच्चों कि डीएनए का मॉडल जो रिप्रेजेंट किया था तो वो किसने किया था? द्विकुंडलिनी, यानी डबल स्ट्रैंड स्ट्रक्चर जो बनाई थी वो किसने बनाई थी? वाटसन और क्रिक ने बनाई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए का परीक्षण विकसित किया था किसके द्वारा? तो डीएनए का जो विक-, परीक्षण विकसित किया था, यानी उसकी जो प्रोसेस जो विकसित की थी वो किसने की थी? एल एफ जेफरी द्वारा की गई थी, यानी जेफरी ने इस परीक्षण को विकसित किया था, डेवलप किया था। चलिए, डीएनए में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है, यानी कौन सी शर्करा डीएनए में पाई जानी होती है? Which sugar be present in DNA, तो वो कौन सी होती है? पेंटोज शर्करा होती है। कौन सी होती है? पेंटोज। चलिए, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो यानी आपके पास कोशिका के केंद्रक के अलावा, कोशिका के केंद्रक के अलावा यानी न्यूक्लियस के अलावा आपके डीएनए किस कोशिकांग के पास होते हैं? तो क्लोरोफिल के पास, यानी हरित लवक और प्लस माइटोकॉन्ड्रिया के पास होते हैं। तो आपका आंसर यहाँ क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए में थाइमिडाइन द्विभाजी संरचना किसके कारण होती है? तो ये आपके पास किसके कारण होती है? अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के कारण होती है। तो थाइमिडाइन द्विविभाजन, द्विविभाजन थाइमिडीन क्या होती है? प्रोटीन होती है। उसका द्विभाजन किसके कारण होता है? तो अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी विकिरणों के द्वारा होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि वह शरीर का कौन सा अंग है जो कभी भी विश्राम नहीं लेता? तो यानी आपके पास non rest organ of the human body. तो non rest organ human body का कौन सा होता है बच्चों? आपके पास हृदय होता है, हार्ट होता है, जो कभी रेस्ट नहीं करता। तो हृदय और उसकी बीमारियों का अध्ययन यानी heart and its disease be relate to which science branch, तो वो किससे डिनोट करती है बच्चों? कार्डियोलॉजी। किससे डिनोट करते हैं उसको हम? कार्डियोलॉजी। चलिए, पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किया था, तो पहला जो हृदय प्रत्यारोपण किया था वो किसने किया था? यानी क्रिश्चियन एंड बर्नार्ड ने किया था। यानी पहला हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा, यानी कृत्रिम हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा किया गया था? सी एन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। चलिए, शल्य चिकित्सा के लिए कृत्रिम हृदय का प्रयोग किसने शुरू किया था? यानी आपके पास शल्य चिकित्सा के लिए कृत्रिम हृदय का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? माइकल दी वैकी ने किया था। किसने किया था? माइकल दी वैकी ने। चलिए, ईसीजी की इस किसकी गतिविधि को दर्शाता है? तो ईसीजी आपकी किसकी गति को दर्शाता है? ईसीजी का अर्थ होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। क्या होती है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। ये किसको दर्शाता है? हृदय की गति को दर्शाता है। चलिए, हृदय का काम क्या है? तो हृदय का काम रुधिर को ऊतकों को ऑक्सीजन तक पहुंचाना या ऊतकों से कार्बन डाइऑक्साइड ले जाना या अपशिष्ट द्रव्यों का उत्सर्जन करना या रुधिर को विभिन्न अंगों में पंप करना। तो ये आपका कार्य कौन सा करता है बच्चों? यानी रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों में पंप करना, ये काम है हमारे किसका? हृदय का। तो हृदय क्या काम करता है आपके पास? रुधिर को पंप करता है, किसके साथ? अन्य अंगों तक लेके जाता है। कहाँ से? हृदय से। और लाता कहाँ से है? बाकी अंगों से लेकर आता है। लेकिन इसका काम क्या है? पंप करना। तो चलिए नेक्स्ट है, लब डब ध्वनि किस क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? यानी लब और डब जो साउंड जनरेट होती है वो किसके कारण उत्पन्न होती है? तो वो हृदय के कारण ही उत्पन्न होती है। जब उसके कपाट खुलते और बंद होते हैं, वाल्व यानी ओपन और क्लोज होते हैं, तो कौन सी साउंड पैदा होती है? लब और डब। तो मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय चाहिए? यानी हृदय को एक समय अगर वो धड़कता है तो उसका समय कितना लगता है? ज़ीरो दशमलव आठ सेकंड, यानी एक सेकंड का भी इतना हिस्सा लगता है, यानी पूरा एक सेकंड भी नहीं लगता, तो ज़ीरो पॉइंट आठ सेकंड में हृदय धड़कता है। क्लियर? चलिए, तो अब आता है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, कि हमारे पास क्वेश्चन है कि सामान्य वयस्क व्यक्ति के हृदय का वजन लगभग कितना होता है? तो वो कितना होता है बच्चों? 300 ग्राम होता है। यानी मनुष्य के साधारण हृदय के वजन की बात करें तो लगभग कितना होता है? 300 ग्राम होता है। क्लियर? चलिए, इसी तरीके से क्वेश्चन बनता है बच्चों कि मानव हृदय में कितने वाल्व होते हैं? तो जैसे आपके पास चैम्बर पूछता है वैसे ही आपके पास वाल्व पूछता है, तो वो भी कितने आपके पास चार। तो वो चार वाल होते हैं। तो हमें कहते हैं ना कि हमारे पास अगर मानव हृदय में वाल्व पूछे तो कितने हैं हमारे पास? चार। तो हमारे चैम्बर कितने हैं? चार। तो वाल्व भी कितने हैं? चार। तो जो चैम्बर लिए जाते हैं, जैसे क्या कि आपके पास दायां निलय और बायां निलय, तो और दूसरा कौन सा होता है? दायां अलिंद, तो और कौन सा होता है? बायां अलिंद, तो जिसमें से क्या है कि अशुद्ध और शुद्ध रक्त बहता है। चलिए, वयस्क व्यक्ति की हृदय धड़कन दर क्या होती है? तो वयस्क व्यक्ति की हृदय जो धड़कन दर होती है वो कितनी होती है प्रति मिनट में? सत्तर से अस्सी बार होती है। कितनी होती है? सत्तर से अस्सी बार। तो चलिए, एक मिनट में मनुष्य का हृदय सामान्यतः कितनी बार धड़कता है? तो एक मिनट में मनुष्य का सामान्यतः कितनी बार धड़कता है? तो वो कितनी बार धड़कता है? बहत्तर बार। और ये भी याद रखना कि जब मनुष्य का हृदय एक बार धड़कता है तो वो कितना रक्त पंप करता है, ये भी बता देता हूँ बच्चों, सत्तर एम एल पंप करता है। यानी एक बार में हृदय जब धड़कता है तो कितना रक्त पंप करता है? सत्तर एम एल। और पूरी बॉडी के अंदर जितना रक्त होता है कितना, लगभग हम पाँच लीटर लेते हैं बच्चों। तो ये पाँच लीटर मनुष्य का रक्त कितने समय में पंप कर दिया जाता है हृदय के द्वारा? तो ये पाँच लीटर बच्चों एक मिनट के अंदर क्या कर दिया जाता है? पंप कर दिया जाता है। कैसे? कि मनुष्य के शरीर का जो हृदय पंपिंग होते हैं उसे हृदय उत्पादन कहते हैं। यानी हृदय उत्पादन का अर्थ है, हृदय यानी हार्ट प्रोडक्शन का अर्थ है कि जो रक्त आपका हृदय एक मिनट के अंदर पंप करता है उसे हृदय उत्पादन कहते हैं। तो एक मिनट के अंदर आपके पास कितनी धड़कन बनती है? बहत्तर। और एक धड़कन में कितना रक्त पंप होता है? सत्तर एम एल। तो ये लगभग अप्रोक्सीमेट कितना बनता है बच्चों? पाँच लीटर। याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रतिदिन सामान्यतः हमारे हृदय के कपाट लगभग कितनी बार खुलते और बंद होते हैं? तो ये बच्चों आपके लगभग एक लाख बार क्या होते हैं? खुलते और बंद होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि मनुष्यों में रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? तो मनुष्य का जो रक्तचाप है सामान्यतः कितना होता है? एक सौ बीस बटा अस्सी, यानी कितना लिया जाता है? एक सौ बीस बटा अस्सी। और एम एम ऑफ मरकरी लिखते हैं। क्या लिखते हैं? एम एम ऑफ मरकरी, क्योंकि मनुष्य का जो रक्त दाब मापा जाता है वो किससे मापा जाता है? सफ़ी गैमोमीटर से मापा जाता है। और दूसरा, धड़कन का पता लगाने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करता है डॉक्टर? तो वो होता है स्टेथोस्कोप।
कौन सा होता है? स्टेथोस्कोप। तो ये हमारे पास दो इंस्ट्रूमेंट भी बड़े काम के हैं। चलिए, किन की बीतियों पर दाब, किन की बीतियों पर रक्त द्वारा डाले गए दाब को रक्त दाब कहा जाता है, यानी ब्लड प्रेशर कहा जाता है। यानी किसके ऊपर, किन वाल्व से, यानी किस वाल के ऊपर बीतियाँ होती है वाल, उनके ऊपर जो आपका रक्त दाब डालेगा, प्रेशर लगाएगा, जिसे हम ब्लड प्रेशर कहते हैं, तो वो कौन सी होती है? धमनियाँ। तो धमनियों के ऊपर जो दाब लगता है उसे हम क्या कहते हैं? रक्त दाब। चलिए, रक्तचाप निम्नलिखित में से किस में उच्च होता है? तो रक्तचाप किस में उच्च उच्च होता है? तो धमनियों में उच्च होता है और शिराओं में क्या होता है? निम्न होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, धमनियां होती है आपके पास वेंट्रिकल्स और सॉरी आर्टरीज, और शिराएं क्या होती है? वीन्स। तो वीन्स कहते हैं शिराओं को और आर्टरीज कहते हैं धमनी को। रक्त दाब का नियंत्रण कौन करता है? तो रक्त दाब का नियंत्रण अधिवृक्क करता है, एड्रिनल ग्लैंड करती है। एड्रिनल हार्मोन जो एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा है वो कंट्रोलाइजेशन करता है किसका? आपके पास रक्त दाब का। और कई बार क्या है कि जब डर लग जाता है या क्या है कि ऐसी कोई क्वांटिटी हो तो जिसमें हमारे पास, एक सेकंड बच्चों, चलिए, तो हमारे पास डर लगता है तो कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? एड्रिनल हार्मोन स्रावित होता है, जो एक तरह से जहर बनाता है, जिससे आदमी की मृत्यु भी हो सकती है और बेहोश होकर गिर भी जाता है। तो चलिए, हृदय की धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो यानी हमारे पास हृदय की धड़कन को जो आपकी पंपिंग करता है वो हार्मोन कौन सा है? तो थायरॉक्सिन। कौन सा होता है? थायरॉक्सिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किससे बढ़ती है? तो यानी हमारे पास हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किस तंत्रिका से बढ़ती है? तो वो कौन सी होती है? अनुकंपी तंत्रिका। तो कौन सी होती है? अनुकंपी तंत्रिका से क्या बढ़ती है? धड़कन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से, कौन मानव हृदय तक अशुद्ध रक्त पहुंचाता है? तो मानव हृदय तक जो अशुद्ध रक्त पहुंचाता है वो कौन पहुंचाती है? वैसे तो होती है सिराएं, और उन्हें हम यहाँ नाम क्या देंगे? महासिरा। क्या देंगे? महासिरा। तो ये आपकी सिराएं जो है वो शरीर के बाकी हिस्से से अशुद्ध रक्त को मानव के हृदय के किस भाग में पहुंचाती है? तो याद रखना, अशुद्ध रक्त हमेशा राइट साइड में आता है और शुद्ध रक्त कहाँ रहता है? लेफ्ट साइड में। क्लियर। और अगर इकट्ठा होगा तो राइट एट्रियम में होता है, यानी जिसे हम दायां आलिंद कहते हैं। यानी जो मनुष्य के अंदर पहले जो रक्त इकट्ठा होता है वो आपके पास दायां आलिंद में इकट्ठा होता है। दायां आलिंद को हम क्या कहते हैं? Right atrium.
और दायां जो आपके पास राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम से कहाँ जाता है? राइट वेंट्रिकल में जाता है। फिर उसके बाद आपका जो इम्प्योर ब्लड है वो किसके द्वारा? आपकी फुफ्फुसीय धमनी के द्वारा, जिसे हम पल्मोनरी आर्टरीज कहते हैं, उसके द्वारा फेफड़ों में जाता है। और वहाँ पर आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो ऑक्सीजनेटेड होता है और वहाँ से आपकी सी ओ टू रिलीज हो जाती है एल्वियोलाई के अंदर। और शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है वहाँ से कौन लेकर जाती है? आपकी पल्मोनरी वीन्स लेकर जाती है। और कहाँ लेकर जाती है? आपके पास लेफ्ट एट्रियम में यानी बाएँ आलिंद में लेकर जाती है। और वहाँ से पंप कहाँ होता है? आपके पास लेफ्ट वेंट्रिकल में होता है यानी बाएँ आलिंद में होता है। और वहाँ से पंप होता है कहाँ? Rest of the body. तो ये लिख देता हूँ, यानी राइट एट्रियम से कहाँ जाता है? राइट वेंट्रिकल। और राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाता है? लंग्स। कहाँ जाता है? लंग्स। और लंग्स से वापस कहाँ आता है? पहले लेफ्ट, लेफ्ट आर्टरी एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से कहाँ जाता है? लेफ्ट वेंट्रिकल। और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ जाता है? Rest of the body. तो ये प्रोसेस है बच्चों ब्लड सर्कुलेशन की, कि कौन सी सिरा फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त लाती है। तो कौन सी सिरा फेफड़ों से हृदय में शुद्ध रक्त लाती है? तो फेफड़ों से जब लेके आती है तो वो आपकी फुफ्फुसीय सिराएं लेके आती है। कौन लेके आती है? फुफ्फुसीय सिराएं। ये भी बता देता हूँ, दो अपवाद है यहाँ पर। एक अपवाद तो ये है कि किस धमनी में आपका रक्त अशुद्ध होता है, बाकी सारी धमनियों में शुद्ध रक्त होता है और एक धमनी ऐसी होती है जिसमें रक्त अशुद्ध होता है। तो कौन सी आर्टरीज जिनमें अशुद्ध रक्त होता है? तो वो होती है फुफ्फुसीय धमनियां, जिसे हम पल्मोनरी आर्टरीज कहते हैं। क्या कहते हैं? Pulmonary arteries. और दूसरा अगर क्वेश्चन आए कि फेफड़ों से हृदय शुद्ध हृदय रक्त यानी हृदय तक शुद्ध रक्त लाती है, तो ये एक ही सिराएं होती है जिनके अंदर शुद्ध रक्त बहता है, वो कौन सी होती है? फुफ्फुसीय सिराएं। बाकी सभी सिराओं में क्या मिलता है? अशुद्ध रक्त। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि फेफड़े से हृदय के लिए रक्त को ले जाने वाली रुधिर वाहिका को कहा जाता है, यानी फेफड़े से हृदय के लिए रक्त को ले जाने वाली रुधिर वाहिका क्या होती है? फुफ्फुसीय सिराई होती है बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन रहित रक्त मानव शरीर के विभिन्न भागों से हृदय में लाता है? यानी ऑक्सीजन रहित यानी इम्प्योर ब्लड, क्या बोलते हैं इसे? इम्प्योर ब्लड, जो मानव बॉडी के विभिन्न पार्ट से यानी डिफरेंट पार्ट से कहाँ लेके आते हैं? हार्ट में। तो वो कौन लेके आती है? आपकी नसें। नसों को हम कहते क्या हैं? वीन्स। क्या कहते हैं? वीन्स। धमनियाँ क्या होती है? आर्टरीज। क्या होती है? आर्टरीज होती है। ये आपके पास तंत्रिकाएं क्या होती है? नर्व सेल्स होती है। फेफड़े आपके क्या हैं? लंग्स हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि मानव हृदय का दाहिना भाग रक्त प्राप्त करता है। दाहिना का अर्थ होता है दायां। क्या होता है? दायां। और दायां जो आपका भाग है वो कैसा रक्त प्राप्त करता है? अशुद्ध। और दायां भाग जो अशुद्ध रक्त प्राप्त करता है वो क्या होता है तुम्हारे पास? दायां आलिंद। क्या होता है? दायां आलिंद यानी राइट एट्रियम। क्या होता है? Right atrium. तो निम्नलिखित में से कौन से अंग से पेसमेकर संबंधित है, यानी वो किस से है? हार्ट से। तो पेस मेकिंग आपकी किस से संबंधित होती है? हार्ट से होती है। पेसमेकर का कार्य क्या है? तो पेसमेकर का कार्य क्या होता है? दिल की धड़कन को शुरू करना, प्रारंभ करना। सिरा आलिंद नोड बोलते हैं जिसे। निम्न में किसको हृदय का प्रारंभिक पेसमेकर कहा जाता है? तो एस ए नोड को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एस ए सिस्टोलिक आर्टरीज जो आती है उसको कहा जाता है। हृदय की मरमर निम्नलिखित में से किस कारण होती है? तो हृदय की जो हार्ट की मरमर जो किस कारण होती है? चवन वाल्व के कारण होती है, जिसे चंद्र वाल्व कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चंद्र वाल्व, चांद वाल्व कहा जाता है। चलिए निम्न में से किसके यानी किसने आणविक सिद्धांत प्रतिपादित किया था, यानी मॉलिक्यूलर और एटॉमिक थ्योरी किसकी देन आपके पास? जॉन डाल्टन की है। किसी परमाणु के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? तो मैक्सिमम कितने रह सकते हैं आपके? आठ रह सकते हैं। सोडियम परमाणु में कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो वो कितनी है उसके पास? ग्यारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सॉरी बच्चों इसमें एक चीज़ है, कोर इलेक्ट्रॉन पूछे हैं तो यानी आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, तो कोर इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? दस। और आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन कितना होता है? एक। तो कोर इलेक्ट्रॉन का मतलब है आपके पास अंदर वाले इलेक्ट्रॉन यानी बाह्य कक्षा को छोड़कर जो अंदर इलेक्ट्रॉन बैठे हैं वो कितने होते हैं उसके पास? दस होते हैं। तो लिखा कैसे जाता है आपके पास? दो आठ एक। तो ये आपके पास इनर इलेक्ट्रॉन होते हैं, इन्हें कोर इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, और ये आपका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। क्लियर। चलिए, परमाणु का द्रव्यमान किन मौलिक कणों पर निर्भर करता है? तो तीनों पर निर्भर करता है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, तीनों फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं। अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अनिश्चितता को कहते हैं theory of uncertainty, principle of uncertainty, जिसको देन किसकी थी? हाइजेनबर्ग की थी। अनसर्टेनिटी का अर्थ ये होता है कि एक समय पर हम उसकी चाल और उसकी स्थिति का पता हम नहीं लगा सकते। कि जैसे मान लो कोई भी इलेक्ट्रॉन है तो उसके लिए हम एक समय पर यानी एक ही बिंदु पर उसकी स्थिति का और उसकी चाल का पता हम नहीं लगा सकते एक साथ साइमल्टेनियसली। तो वो चीज़ क्या थी? हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल था। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने किन कणों की सहायता से की थी? यानी discovery of the nucleus by the Rutherford by help of which particle. तो वो कौन से पार्टिकल थे आपके? Alpha particle. किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति निर्भर करते हैं तो वो किस पे निर्भर करते हैं? इलेक्ट्रॉन पर। किस पे करते हैं? इलेक्ट्रॉन पर। यानी वैसे अगर पूछे कि किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति निर्भर करते हैं तो वो हमारे क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन। लेकिन यहाँ हम क्या देंगे आंसर? संयोजी इलेक्ट्रॉन पर। क्या होते हैं? संयोजी इलेक्ट्रॉन पर। तो तत्व की रासायनिक प्रकृति किस पर निर्भर करती है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन पर करती है। किस पर करती है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन पर। सीधा पूछ ले कि न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में, तो उत्तर क्या लगाना है आपको? इलेक्ट्रॉन लगाना है। ठीक है, तो चलिए, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं तो वो किस पर निर्भर करते हैं? उसकी परमाणु संख्या पर। यानी उसके रासायनिक गुण किस पर निर्भर करते हैं? परमाणु संख्या पर। तो निम्नलिखित में से किसे विभाजित नहीं किया जा सकता? देखो, धन आयन होता है, विभाजित किया जा सकता है, परमाणु और नाभिक, इन तीनों को विभाजित किया जा सकता है, पर फोटोन को विभाजित नहीं किया जा सकता। फोटोन क्या होते हैं? जो प्रकाश के कण होते हैं। और फोटोन जो नाम दिया था वो किसने दिया था? आइंस्टीन ने। तो theory of photo electric effect है वो किसकी देन थी? आइंस्टीन की। तो आइंस्टीन ने E is equal to M C square दिया है, फोटो इलेक्ट्रिक थ्योरी पे और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के कंसेप्ट से दिया है। तो चलिए बच्चों, आज की वीडियो में हमारे पास इतना ही। कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। वीडियो कैसी लगी लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।